Welcome back to my channel. तो आज मैं आप सबके लिए लेके आई हूँ परफेक्ट व्हाइट सॉस पास्ता की रेसिपी। इस तरीके से बनाओगे तो एकदम ही यमी आपका ये पास्ता बनेगा। तो सबसे पहले यहाँ पे मैंने पैन ले लिया है और इसमें दो बड़े चम्मच मैंने बटर लिया है। बटर बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। जैसे ही बटर मेल्ट हो, यहाँ पे आधा प्याज मैंने लिया है बारीक चॉप किया हुआ, इसको हम थोड़ा सा भून लेंगे। बहुत ज़्यादा इसे पकाना नहीं है, बस इसका कच्चापन निकल जाए, बस इतना ही हमें पकाना है। इसके बाद मैं इसमें ऐड करूँगी शिमला मिर्च, एक शिमला मिर्च है, इसको मैंने काट लिया है बारीक बारीक। इससे भी बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। इसे भी हमें बहुत ज़्यादा पकाना नहीं है, बस कुछ सेकंड के लिए बटर में कोट करना है। और इसके बाद हम ऐड करेंगे दो चम्मच मैंने मैदा लिया है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसी से जो हमारी क्रीमी थिक ग्रेवी जो है ये रेडी होंगी। तो यहाँ पे दो चम्मच मैदा सफिशेंट है। अब हम इसे पकाएंगे दो मिनट के लिए ताकि जो मैदा है इसका कच्चापन निकल जाए। जैसे ही मैदा पकेगा तो आपको एक सौंधी सौंधी खुशबू आने लगेगी, तो आप समझ लीजिएगा कि मैदा पक चुका है। तो दो मिनट में ही ये जो मैदा है पक जाता है। तो गैस का फ्लेम जो है एकदम आप धीमा रखिए ताकि ये धीमे धीमे पक जाए। तो देखिए इस समय पे मैंने इसमें कॉर्न ऐड कर दिए हैं, स्वीट कॉर्न। इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। है अगर आपके पास तो ज़रूर ऐड कीजिए, नहीं तो आप बिना वेजिटे वेजिटेबल्स के भी इसे बना सकते हैं। तो देखिए मैंने दो मिनट तक इसको अच्छे से भुन लिया है और मैदा भी जो है इस टाइम पे बहुत ही अच्छे से पक चुका है। कुछ सेकंड के लिए मैं इसे और पका लूँगी ताकि जो मैदा है वो कच्चा कच्चा ना लगे और हमारी जो क्रीमी ग्रेवी है बहुत ही परफेक्ट बने। तो यहाँ पे मैंने इसे तीस से चालीस सेकंड और पकाया है। टोटल टाइमिंग आप ढाई मिनट ले लीजिए मैदे को पकाने की। और यहाँ पे मैंने एक कप दूध लिया है, ठंडा ठंडा दूध फ्रिज में से निकला हुआ ये दूध है, ये ऐड करें तभी आपकी जो ये वाइट सॉस की क्रीम है, ये जो क्रीमी टेक्सचर है इसका परफेक्ट आएगा। रूम टेम्परेचर वाला दूध का इस्तेमाल आप ना करें, इसको जल्दी जल्दी आप चलाइएगा ताकि इसमें लम्स ना बने। साथ ही यहाँ पे मैंने काली मिर्च पाउडर लिया है और चिली फ्लेक्स ले लिए हैं। इसी के साथ यहाँ पे मैं ऑरिगेनो ले रही हूँ, आप मिक्स हर्ब भी ले सकते हैं। और साथ ही में मैं ऐड करूँगी इसमें नमक। नमक बहुत इंपॉर्टेंट है, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। ध्यान रखिए कि बटर में भी नमक होता है। यहाँ पे मैंने मोज़रेला चीज़ ले ली है, इससे बहुत ही क्रीमी और टेस्टी चीज़ी जो है ये सॉस बनेगा। अब इन सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पे देखिए ये थिक होने लग रहा है, तो मैंने इसमें और आधा कप ठंडा दूध ऐड किया है। तो जो ये सॉस है एकदम परफेक्ट बनेगी। तो ध्यान रखिए डेढ़ कप ठंडा ठंडा दूध और डिलीशियस सा white sauce pasta का सॉस जो है रेडी हो चुका है। तो यहाँ पे बॉइल्ड पास्ता, आप जो भी पास्ता आपके पास अवेलेबल है आप इसमें ऐड कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे मैंने ये पास्ता ऐड किया है। अब ये देखिए जो परफेक्ट कंसिस्टेंसी है सॉस की, इसी तरीके की होनी चाहिए। इससे बहुत ज़्यादा गाढ़ा होगा तो आपको white सॉस पास्ता खाने में मज़ा नहीं आएगा। इतना ही आप इसको थिक रखिए। डेढ़ कप दूध के साथ एकदम परफेक्ट कंसिस्टेंसी इसकी हो जाएगी। दो मिनट के लिए मैंने इसके, इसे ढककर पका लिया है। बहुत ज़्यादा इसे पकाना नहीं है। दो मिनट के लिए बस मैंने इसे ढककर रखा और अब दो मिनट के बाद जो हमारा डिलीशियस सा पास्ता है ये रेडी हो चुका है। देखिए कितना टेम्पटिंग लग रहा है, कलरफुल लग रहा है। तो इस तरीके से अगर आप बनाएंगे तो आपका परफेक्ट पास्ता बन जाएगा। तो अगर आपको रेसिपी पसंद आई है तो please do like, share and subscribe to my YouTube channel. Thanks for watching. Bye bye and take care.